यहाँ पिता अपनी ही बेटी से जबरदस्ती शादी करके बनाता है शारीरिक संबंध, यदि बेटी ने मना किया तो। दुनिया भर में अजीबोगरीब परंपराएं आपने हमेशा सुनी होगी, लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसा बताएंगे जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। हर लड़की अपने शादी के सपने देखती है। शादी के लिए लड़की अपने सपनों के राजकुमार का ख्वाब देखती है। उसके मन में अपने पति को लेकर के तरह तरह की अपेक्षाएं रहती है। लेकिन आज हम आपको जो बात बताने जा रहे हैं उसे जानकर आप सन्न रह जाएंगे। आज हम आपको मुस्लिम देश के बारे में बताएंगे जहां लड़कियों की शादी उसके पिता से करा दी जाती है। बांग्लादेश के मंडी जनजाति में सौतेले पिता से शादी की जाती है। बेटी के साथ शादी यह बात सुनने में इतनी बुरी लगती है तो करने में कितना बुरा लगता होगा। आप भी सुनकर हैरान रह गए होंगे, लेकिन यह परंपरा आज भी बांग्लादेश में काफी तेजी से फल फूल रहा है। बांग्लादेश के मंडी जनजाति की लड़कियां बचपन से ही अपने पिता से शादी करने के सपने देखती है, क्योंकि इस जनजाति में पिता से शादी करने की परंपरा काफी अरसे से चली आ रही है। माँ बेटी की एक ही पति के साथ शादी की परंपरा चलन में कैसे है? मंडी जनजाति में शादी कम उम्र में ही हो जाती है। अगर किसी औरत का पति मर जाता है तो ऐसी परंपरा है कि वे औरत शादी तो कर सकती है, लेकिन जिस मर्द के साथ शादी करेगी उस मर्द की शादी उस औरत की बड़ी बेटी के साथ भी कराना होगा। शादी के समय उस बेटी की उम्र काफी कम होती है, इसलिए कहा जाता है कि जब वह छोटी बच्ची का उम्र शादी वाला हो जाता है तब यह मर्द उसे पत्नी के रूप में देखना शुरू कर देता है। माँ बेटी दोनों उसकी पत्नी के रूप में साथ साथ रहती है। इस जनजाति में माना जाता है कि कम उम्र का पति अपनी पत्नी और बेटी की सुरक्षा ज्यादा अच्छे से कर सकता है। वह अगर कोई लड़की इस प्रथा को मानने से इनकार करती है तो उसे सख्त से सख्त सजा दी जाती है और समाज से बाहर भी कर दिया जाता है। अब मंडी जनजाति के काफी ज्यादा लोग ईसाई धर्म को अपना चुके हैं। लड़कियों को यह बात स्वीकार करने में काफी समय लगता है कि उसकी मां का पति और उसका पति एक ही है। लड़की के थोड़े बड़े होने पर मां अपनी बेटी के लिए ऐसी परिस्थिति पैदा करती है कि जिससे उसकी बेटी अपने सौतेले पिता के नजदीक आए और शारीरिक संबंध बनाने के लिए तैयार हो जाए। दोनों पत्नी एक साथ एक ही घर में रहती हैं। बांग्लादेश में मंडी जनजाति के तकरीबन 20 लाख लोग रहते हैं। इस मुस्लिम देश में काफी तेजी से फल फूल रही यह परंपरा वहां सरकार के लिए और समाज के लिए एक गंभीर समस्या है।